आज कि इस वीडियो में आपको बताया जाएगा कि आप बेंटरी पर इंक्यूबेर को कैसे चलाएं अगर आप के पास लाइट की समस्या है कई जगा ऐसा होता है कि light बहुत कम आती है और उनके पास battery होती है तो आप incubator को अंडे से बच्चे निकालने वाली जो machine है उसको battery से कैसे operate करें हमारे पास एक हमने जहें देखो छोटा सा एक inverter बनाया है जो DC to AC मतलब battery के current को AC के current में convert कर देता है हमारा जे incubator है AC है इसके अंदर सारा system AC का लगा हुआ है बिजली से चलने वाला incubator है अब इसको मैंने battery से चलाना तो मैं क्या करूँगा देख सकते हो जहां से हमने दो wire निकाल रखी है जो battery के साथ attach हो जाएगी बैंटरी इस पे आप कोई भी छोटी भी लगा सकते हो मारूती वाली ट्रेक्टर वाली बड़ी कोई भी बैंटरी लगा सकते हो बैंटरी का connection आपने जे दो wire है बैंटरी पे लगा देनी है उसके बाद जे इस बैंटरी के current को convert कर देगा AC convert के अंदर दिखा देता हूँ आपको मैंने जहां से मैंने on किया इसको जैसे ही मैंने on किया आपके सामने जो incubator है वो on हो गया अब बैंटरी पे जे incubator चल रहा है अब इस चीज़ को हमने automatic बना दिया कि जब light आए तो फिर क्या होगा ऐसा नहीं है कि अभी तो मैंने बैंटरी पे चला दिया अब जब light आएगी तो आपको कोई तार नहीं बतलना ऐसा नहीं है कि आप wait करते रहोगे कब light जा रही है कब आ रही है इसकी तरफ आपने बिल्कुल धियान नहीं दिना तो जब light आएगी फिर क्या होगा एक wire AC की है इसमें यह हमारा सिर्फ converter नहीं है यह automatic converter है यह light से भी चलता है और बैंटरी से भी चलता है अब एक इसकी प्रेस वाली लीड देख सकते हो आप यह मैंने जहां पे लाइट पे लगा दी और यह back side पे मैं दिखा देता हूँ आपको जैसे ही मैंने इसको light पे ओन किया तो जो हमारा incubator है वो light पे ओन हो गया अब बैंटरी का जो connection है वो cut चुका है हमारा अब incubator है वो light पे चल रहा है तो इस तरीके से आप किसी भी incubator को बैंटरी और light दोनों से operate कर सकती हो एक छोटे से converter की सहता से इस converter की में अगर मैं कीमत की बात करूँ तो 1200 और इसकी कीमत है बैंटरी और light दोनों से operate होगा इसके अंदर automatic relay लगा हुआ है जैसे ही light आएगी जे light पे on होगा main supplies को हमने light की दे रखी है जब light जाएगी जैसे ही light जाएगी तब हमारा जो incubator है वो बैंटरी पे चलेगा किसी भी बैंटरी पे छोटी बड़ी किसी भी बैंटरी पे अब कई भाई हमें कहते हैं कि भाई साब आप हमें एक काम करें कि बैंटरी वाला ही incubator बना दो तो बैंटरी वाला incubator हम आपको क्यों नहीं बना के देते हैं उसके पीछे का भी कारणा आपको हम बता देते हैं वैसे तो हम customer को battery वाला भी incubator बना देते हैं कि वो battery पे चले ठीक है जी, वो सिर्फ battery पे ही operate होगा, हमारे पर इनकुबेटर भी ऐसे है, जो battery और light डोनों पे चलते हैं, बट अगर आपके पास light वाला incubator है तो उसको दोनों तरिके से प्रेट करवा सकते हो अब बैंटरी वाले इंक्यूबेटर हम कम क्यों बनाते हैं उसके पीछी का जो कारण है वो आपको बता देते हैं असल में क्या होता है कि बैंटरी वाले जो इंक्यूबेटर है उसके अंदर जो बलब लगेंगे वो 12 वोल्ट के बलब लगेंगे इसमें हाँ हो सकता है कि साइज कम बड़ा हो सकता है बड़ जो बैंटरी वाले बल्ब होते हैं इनके अंदर हीट इतना जादा नहीं होती जादा हीट नहीं होती अगर हमारा बॉक्स का साइज बड़ा है बॉक्स का साइज बड़ा है तो ये बैंटरी वाले जो बल्ब हैं वो पूर बैंटरी बहुत बड़ी चाहिए, उसके बैक साइट पे हमें जो बैंटरी वाले बल्ब हैं, वो भी बड़े साइस के लगाने पड़े हैं, फिर ही वो इंक्यूबेटर चलेगा, इसलिए हमने जो लाइट वाला ही इंक्यूबेटर बनाते हैं, लाइट और बैंटरी दोनों मातर 1500 रुपे में है इसकी इलावा हमारे पास जो दूसरा मॉडल है 45 अंडे वाला 1650 का है 100 अंडे वाला डबल कंट्रॉलर के अंदर है 2500 का है प्लास्टिक बॉड़ी में हमारे पास ऐसे 25 से 30 मॉडल मिलते हैं इनक्यूबेटर के हम आपके घर पर आके भी इनक्यूबेटर बना के जाते हैं और सारी असेसरी A to Z असेसरी जिदनी भी आपको इनक्यूबेटर बनाने के लिए असेसरी चाहिए सभी प्रकार की आपको असेसरी भी मिलेगी होल सेल रेट के अंदर मिलेगी पूरे इंडिया के अंदर हमारी supply है पहले हमारा जो था पंजाब और हर्याना में cash on delivery था और बाकी जगह से हम payment advance में ले रहे थे पर अब हमने क्या काम किया है सिर्फ 500 रुपए जो career charge है वो हम पहले लेंगे 500 रुपए जो पहले career charge है वो हम advance में लेंगे बाकी incubator का जितना भी payment है आपके पास जब incubator पहुंचेगा delivery वो आई को आपने payment कर देनी है और आप तक incubator पहुंच जाएगा फिर मैं इसके बारे में आपको समझा दो